Hi friends, welcome to our YouTube channel A H G study. दोस्तों, आज के इस दौर में हम सभी फेसबुक का यूज करते हैं, बट इनमें से बहुत कम ही पर्सन फेसबुक के बारे में जानते हैं। तो आज इस ऑडियो में हम फेसबुक को जाने बुक का रिव्यू करेंगे, जो कि प्रदीप ठाकुर जी द्वारा लिखे गए हैं। दोस्तों, ऑडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें। तो चलिए ऑडियो स्टार्ट करते हैं। पुस्तक फेसबुक को जानें, लेखक प्रदीप ठाकुर, संस्थापक की पृष्ठभूमि व शुरुआती कारनामे। फेसबुक इंटरनेट पर स्थित एक निःशुल्क सोशल नेटवर्किंग सेवा है, जिसके माध्यम से इसके सदस्य अपने मित्रों, परिवारों व परिचितों के साथ संपर्क रख सकते हैं। यह अमेरिकी बहुराष्ट्रीय company Facebook incorporation Menlo Park, California द्वारा संचालित है। इसके उपयोगकर्ता नगर, विद्यालय, कार्यस्थल या क्षेत्र के अनुसार गठित किए हुए नेटवर्क में शामिल हो सकते हैं और आपस में विचारों का आदान प्रदान कर सकते हैं। इसका नाम कुछ अमेरिकी विश्वविद्यालयों में छात्रों की निर्देशिका के लिए प्रचलित शब्द फेसबुक पर आधारित है। 4 फरवरी 2004 को हार्वर्ड विश्वविद्यालय के कंप्यूटर विज्ञान के छात्र मार्क जुकरबर्ग ने इसकी स्थापना की थी। तब इसका नाम द फेसबुक था। विश्वविद्यालय छात्रों के बीच दोस्ती व संवाद स्थापित करने के लिए शुरू हुई इस सोशल नेटवर्किंग सेवा ने ऐतिहासिक तेजी से लोकप्रियता हासिल की थी। कुछ ही महीनों में यह अमेरिका की सीमा को लांघकर यूरोपीय देशों में लोकप्रिय हो गई थी। हिंदी सहित दुनिया की तमाम प्रमुख भाषाओं में इसकी सेवा उपलब्ध है। वेब यातायात निगरानी कंपनी एलेक्सा इंटरनेट के ताज़े आंकड़ों 23 जनवरी 2014 के मुताबिक 1.28 अरब पंजीकृत उपयोगकर्ताओं के साथ यह दुनिया की सबसे बड़ी सोशल नेटवर्किंग सेवा है, जबकि गूगल के बाद दूसरी सबसे बड़ी इंटरनेट सेवा कंपनी है। आइए हम आपको इस कंपनी की अद्भुत कहानी यात्रा पर ले चलते हैं। बाल प्रतिभा जुकरबर्ग का परिवार व शिक्षा। फेसबुक के संस्थापक मार्क इलियट जुकरबर्ग का जन्म 14 मई उन्नीस सौ चौरासी को White Plains, Westchester County, New York, संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। यह न्यूयॉर्क सिटी से करीब इक्यावन किलोमीटर उत्तर में स्थित है। वह दंत चिकित्सक डॉक्टर एडवर्ड जुकरबर्ग व मनोचिकित्सक करेन केम्पनर दूसरी संतान है। वह अपनी तीन बहनों रैंडी बरी, डोना व अरिएल्लो के साथ न्यूयॉर्क सिटी के लगभग 16 किलोमीटर उत्तर में स्थित एक ग्रामीण इलाके डॉब्स फेरी, वेस्टचेस्टर काउंटी के पश्चिमी भाग में बसे शहर ग्रीनबर्ग का हिस्सा, में पले बढ़े थे। डोना के जन्म के साल भर बाद सन उन्नीस सौ सतासी में एडवर्ड जुकरबर्ग ने व्हाइट प्लेन्स के मुकाबले काफ़ी शांत इलाके डॉब्स फेरी में अपना स्थायी निवास खरीदा था और उसी के भूतल में दंत चिकित्सालय भी स्थानांतरित कर लिया था। डॉब्स फेरी का कुल क्षेत्रफल 8.3 वर्ग किलोमीटर है, जिसका 6.2 वर्ग किलोमीटर भूमि और 1.8 वर्ग किलोमीटर पानी है। यह पश्चिम में हडसन नदी से घिरा है तो पूर्व में हडसन नदी की सहायक नदी सॉ मिल से गाँव के बीचों बीच पश्चिम से पूर्व की ओर विकर्स क्रीक खाड़ी गुजरती है। इसका मुख्य जल स्रोत छिहत्तर एकड़ में फैले जंगली उद्यान जूहरिंग नेचर प्रिजर्व में स्थित विशाल तालाब टॉड्स पॉन्ड है। सार्वजनिक बस सेवा के अलावा डॉब्स फेरी रेलवे स्टेशन से होती हुई दैनिक यात्री रेल सेवा गुजरती है, जिससे Grand Central Terminal, Midtown Manhattan, New York City तक पहुँचने में एक्सप्रेस रेलगाड़ी से 37 मिनट तथा स्थानीय रेलगाड़ी से 43 मिनट का समय लगता है। डॉक्टर एडवर्ड जुकरबर्ग का जीवन न्यूयॉर्क सिटी में ब्रुकलिन, मैनहट्टन के बाद दूसरी सबसे बड़ी घनी आबादी वाले क्षेत्र के पेड़ों की पंक्तियों वाले सामुदायिक इलाके फ्लैटबुश में गुजरा था। उसके डाकिया पिता जैक जुकरबर्ग ऑस्ट्रियाई यहूदी व माता मिरियम हॉलैंडर पोलैंड यहूदी मूल के विस्थापित परिवारों से ताल्लुक़ रखते थे। एडवर्ड की कहानी एक ऐसे जुनूनी परिवार की कहानी है जिसने कुछ खास करने के लिए लगातार संघर्ष किया था। कम आमदनी के बावजूद जैक जुकरबर्ग अपने बेटे का शौक पूरा करने के लिए अपने आस पड़ोस में सबसे पहला रंगीन टीवी घर लाए थे। एडवर्ड घर के ड्राइंग रूम में रखे टीवी के सामने घंटों चिपका रहता था। वह पढ़ने लिखने में काफ़ी तीव्र बुद्धि का छात्र था। उसने हाई स्कूल में गणित व विज्ञान में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया था और कंप्यूटर विज्ञान की पढ़ाई करना चाहता था। लेकिन उस ज़माने में यहूदी माता पिता अपने बच्चे को चिकित्सक डॉक्टर बनाने का सपना देखा करते थे। लिहाजा एडवर्ड ने सन 1975 में न्यूयॉर्क सिटी विश्वविद्यालय के ब्रुकलिन कॉलेज, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क से स्नातक जीव विज्ञान बीएस बायोलॉजी की उपाधि हासिल की थी।
न्यूयॉर्क मैगजीन छह मई 2012 से बातचीत में डॉक्टर एडवर्ड जुकरबर्ग ने अपने जीवन के पुराने पन्ने को पलटा था। न्यूयॉर्क शहर में यहूदियों के बीच पलते बढ़ते यदि आपके पास आधा दिमाग होता तो माता पिता चाहते थे कि आप चिकित्सक या दंत चिकित्सक बने। मैं वास्तव में गणित का लड़का था, लेकिन उस वक्त कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में बहुत सी नौकरियाँ नहीं थीं। जैसा कि आप पढ़ते हैं, बड़े कमरे के आकार के कंप्यूटर होते थे। वे उनमें से कुछ पंच कार्ड पर काम करते थे। हँसते हुए, मेरे माता पिता कहा करते थे कि वह मेरे समय का उचित उपयोग नहीं था। यह तीव्र बुद्धि वाले चतुर लड़कों के लिए नहीं था। कॉलेज ऑफ डेंटिस्ट्री अपने मजबूत नैदानिक प्रशिक्षण, उत्कृष्ट अनुसंधान प्रतिष्ठा क्रम तथा रोगियों के व्यापक व विविध जमावड़े के लिए जाना जाता था। सत्तर के दशक के मध्य का यह वही वक्त था जब Los Altos, Silicon Valley, California में स्टीव जॉब्स अपने पिता के गैरेज में स्टीव वोज्नियाक के साथ मिलकर सर्किट बोर्ड आधारित पर्सनल कंप्यूटर एप्पल वन बना रहा था और दूसरी तरफ हार्वर्ड की पढ़ाई छोड़कर बिल गेट्स अपने दोस्त पॉल एलन के साथ दुनिया के पहले पर्सनल कंप्यूटर अल्टेयर अट्ठासी सौ के लिए कंप्यूटर कार्यक्रम भाषा बेसिक का दुभाषिया अल्टेयर बेसिक बना रहा था। लेकिन एडवर्ड जुकरबर्ग के लिए अपने संघर्षरत यहूदी परिवार की आर्थिक सुरक्षा व माता पिता का सपना सबसे बड़ा सवाल था। उसे हर हाल में ऐसे पेशे को चुनना था जिससे तत्काल आमदनी शुरू हो जाए और उसके परिवार को प्रतिष्ठा मिले। इसलिए उसने New York University N Y U College of Dentistry, Midtown Manhattan, New York City में दाखिला लिया था। यह दंत चिकित्सा महाविद्यालय अपने मजबूत नैदानिक प्रशिक्षण, क्लिनिकल ट्रेनिंग, उत्कृष्ट अनुसंधान प्रतिष्ठा क्रम, रिसर्च रैंकिंग तथा रोगियों के व्यापक व विविध जमावड़े के लिए जाना जाता था। अब एडवर्ड को अपने बेहतर पेशेवर जीवन की उम्मीद बांधने लगी थी और उसके मन में जीवन साथी की तलाश शुरू हो गई थी। इसी दौरान उसे ब्रुकलिन कॉलेज में पढ़ रही अंतर स्नातक छात्रा जीव विज्ञान करेन कम्पनर के साथ अपरिचित प्रेम मुलाकात ब्लाइंड डेट पर जाने का मौका मिला था। दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया था। करेन के पिता सिडनी कम्पनर का संबंध ऑस्ट्रियाई यहूदी मूल के बुल्गेरिया के धनाढ्य कारोबारी परिवार से था। नौ सितंबर 1944 ईस्वी की ऐतिहासिक समाजवादी क्रांति सत्ता पलट के बाद वहाँ यहूदी मूल के नागरिकों की प्रताड़ना तेज हो गई थी।
इसी कारण करेन के पिता का परिवार भी विस्थापित होकर न्यूयॉर्क, अमेरिका में आ बसा था। सन उन्नीस सौ अठहत्तर में दंत शल्य चिकित्सक doctor of dental surgery DDS की उपाधि हासिल करने के बाद एडवर्ड जुकरबर्ग ने सन उन्नीस सौ उनासी में ब्रुकलिन वीए हॉस्पिटल में जनरल प्रैक्टिस रेजिडेंसी पूरा किया था और ब्रुकलिन में ही अपना दंत चिकित्सालय शुरू कर लिया था। इसी के आसपास वर्ष उन्नीस सौ उनासी में उन्होंने करेन से शादी भी कर ली थी। उस वक्त Karen New York Medical College Valhalla, Mount Pleasant, Westchester County में मनोचिकित्सा साइकेट्री की पढ़ाई कर रही थी। लिहाजा एडवर्ड ने करेन की कॉलेज आने जाने की सुविधा के मद्देनज़र नज़दीकी शहर व्हाइट प्लेन्स, वेस्टचेस्टर काउंटी में एक अपार्टमेंट किराए पर ले लिया था और दोनों वहीं रहने लगे थे। ब्रुकलिन से व्हाइट प्लेन्स की दूरी करीब बावन किलोमीटर है। अगले कई वर्षों तक एडवर्ड को रोज़ाना वहाँ से ब्रुकलिन आना जाना पड़ता था। सन उन्नीस सौ बेरासी में रैंडी जुकरबर्ग पैदा हुई थी, जिसके दो वर्ष बाद उन्नीस सौ चौरासी में मार्क इलियट जुकरबर्ग और उसके तीन वर्ष बाद उन्नीस सौ छियासी में डोना जुकरबर्ग का जन्म हुआ था। इस बीच अपने लगातार बड़े हो रहे परिवार और अपने चिकित्सालय के लिए एडवर्ड का स्थायी आवास चुनने का दबाव बना हुआ था। एडवर्ड को व्हाइट प्लेन्स से 16 किलोमीटर दूर स्थित ग्रामीण इलाका डॉब्स फेरी बहुत शांत व अच्छा लगा था, जो नदियों, पहाड़ियों, जंगलों व उद्यान से घिरा हुआ था। लिहाजा उसने वहाँ ठेके पर घर का निर्माण कार्य शुरू करवा दिया था। सन उन्नीस सौ सतासी में घर तैयार हो गया था और एडवर्ड करेन अपने बच्चों सहित नए घर में रहने लगे थे। एडवर्ड ने Dobbs Ferry, two Russell Place, Northfield Avenue निवास भूतल को अत्याधुनिक दंत चिकित्सालय में बदल दिया था। वह खुद प्रतिबद्ध गोताखोर व तैराक थे। उन्होंने चिकित्सालय को जलीय आकृतियों, मूँगा के भित्ति चित्रों, म्यूरल एवं दो परीक्षण कक्षों के बीच एक 200 गैलन की मछली टंकी फिश टैंक से सजाया था। करेन अब बाकायदा अनुज्ञा पत्रधारी लाइसेंस होल्डर मनोचिकित्सक थी और उसने चिकित्सालय प्रबंधक का काम संभाल लिया था। कुछ सालों बाद करेन ने करीब साल भर तक अपने मनोचिकित्सक के पेशे में लौटने की कोशिश की थी, लेकिन अपने बच्चों की देखभाल के लिए उसे अपने पेशे को लगभग पूरी तरह त्याग देना पड़ा था। असल में परिवार हमेशा कसकर बुना हुआ था। घर व दंत चिकित्सालय के बीच महज एक बैठक खाने का फर्क था। यह डॉक्टर जुकरबर्ग को अपने परिवार व रोगियों दोनों के बीच खास तरह की नज़दीकियां प्रदान करता था। इस व्यवस्था ने व्यक्तिगत व पेशेवर प्रौद्योगिकियों के बीच एक सहजीवी संबंध बनाने में भी मदद की थी। बच्चे अक्सर बैठक कक्ष में प्रतीक्षा कर रहे रोगियों एवं चिकित्सालय के अंदर बाहर घूमा करते थे।
उन पर चिकित्सा उपकरणों का भी काफ़ी प्रभाव पड़ा था, खासतौर पर मार्क व एरिएल्ले पर। डॉक्टर जुकरबर्ग हमेशा से शुरुआती प्रौद्योगिकियों को अपनाने वालों में से थे। उन्होंने सन उन्नीस सौ इक्यासी में ही पहला घरेलू कंप्यूटर अटारी 800 खरीदा था। जब उन्होंने अपना घर खरीदा था तो उन्होंने उसमें इंटरनेट लगवाया था। हालाँकि उस वक्त डायल अप कनेक्शन काफ़ी धीमा था, फिर भी उन्होंने ऑनलाइन बैंकिंग सेवा के ज़रिए अपने भुगतान की शुरुआत की थी। उस वक्त कंप्यूटर काफ़ी महँगा हुआ करता था। वर्ष लेकिन उन्नीस सौ पचासी में जब पहली बार दंत चिकित्सालय प्रबंधन सॉफ्टवेयर आया था तो डॉक्टर जुकरबर्ग उसे अपने चिकित्सालय प्रबंधन हेतु उपयोग करने लगे थे। लिहाजा जब वेस्टचेस्टर काउंटी के अधिकांश बच्चे पूरे परिवार के बीच धीमे डायल अप कनेक्शन को साझा कर रहे थे तो जुकरबर्ग परिवार चिकित्सालय में मौजूद पूर्वकालिक high speed broadband RIP personal computer, printer, scanner व अन्य नेटवर्किंग सुविधाओं का बेधड़क इस्तेमाल कर रहा था। विलक्षण बाल प्रतिभा। मार्क एक विलक्षण बाल प्रतिभा के थे। प्राथमिक शिक्षा के दौरान ही उनका कंप्यूटर में काफ़ी रुचि थी। महज दस साल की उम्र में डॉक्टर जुकरबर्ग ने मार्क को उसका पहला पर्सनल कंप्यूटर पीसी क्वांटेक्स चार सौ छियासी डी एक्स इंटेल चार सौ छियासी माइक्रोचिप पर आधारित खरीदा दिया था। उन्होंने मार्क को सबसे पहले बुनियादी कंप्यूटर कार्यक्रम भाषा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अटारी सिखाई थी, जो 1990 के दशक में आर्केड कंप्यूटर गेम्स, घरेलू वीडियो गेम कंसोल, घरेलू कंप्यूटरों पर खास तौर पर खेल खेलने के लिए इस्तेमाल होती थी। डॉक्टर जुकरबर्ग ने बहुत जल्द भांप लिया था कि कंप्यूटर प्रोग्रामर बनने के उनके अधूरे सपने को मार्क पूरा कर सकता था। लिहाजा उन्होंने मार्क को स्टीफन आर डेविस की आम लोगों को कंप्यूटर कार्यक्रम भाषा सी प्लस प्लस सिखाने वाली पुस्तक C plus plus for dummies John Wiley and sons भेंट की थी। मार्क के लिए वह पुस्तक वरदान साबित हुई। उसने उस पुस्तक से खुद बखुद कंप्यूटर कार्यक्रम बनाना शुरू कर दिया था। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में Mark's Dobbs Ferry Northfield Avenue से करीब दो पॉइंट दो किलोमीटर स्थित आर्डस्ले, एडिनबर्ग शहर का हिस्सा, स्थित आर्डस्ले मिडिल स्कूल में पांचवीं कक्षा में भर्ती कराया गया था। तभी डॉक्टर जुकरबर्ग ने उसके लिए एक स्थानीय सॉफ्टवेयर डेवलपर डेविड न्यूमैन को निजी शिक्षक नियुक्त किया था। सन उन्नीस सौ छियासी में महज बारह साल की उम्र में मार्क अपने पिता के चिकित्सालय के लिए अंतर-कार्यालय संचार सॉफ्टवेयर कार्यक्रम जुकनेट तैयार करने में सक्षम हो गया था, जिसके जरिए नेटवर्क कंप्यूटरों पर त्वरित संदेश इंस्टेंट मैसेज भेजा जा सकता था। आज यह एक मामूली सी बात लगती है, लेकिन उस वक्त यह एक बड़ी खोज सी थी।
याद रहे कि अमेरिका की सबसे प्रभावशाली इंटरनेट सेवा कंपनी अमेरिका ऑनलाइन एओएल ने साल भर बाद वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में AOL instant messenger AIM की पेशकश की थी। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में आर्डस्ले हाई स्कूल में नौवीं कक्षा में दाखिला लेने के बाद मार्क का कंप्यूटर ज्ञान इतना हो गया था कि घर के पास में ही स्थित मर्सी कॉलेज डॉब्स फेरी ने उसे स्नातक स्तर के कंप्यूटर विज्ञान वर्ग में पढ़ाई करने की इजाज़त दे दी थी। लेकिन मार्क की विलक्षण शैक्षणिक प्रतिभा के मद्देनज़र आर्डस्ले हाई स्कूल में कंप्यूटर विज्ञान व गणित की पढ़ाई का स्तर ज़्यादा ऊँचा नहीं था। इसके अलावा डॉक्टर जुकरबर्ग अपने बेटे को भविष्य में बड़े निजी विश्वविद्यालयों में दाखिला करवाने के लिहाज से एक विश्व स्तरीय शैक्षणिक माहौल देना चाहते थे। लिहाजा ग्यारहवीं में मार्क को Phillips Exeter Exeter, Rockingham County, New Hampshire में दाखिला कराया था। यह संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे पुराने व नामचीन निजी विद्यालयों उच्च माध्यमिक विद्यालय में से एक है। सन सत्रह सौ इक्यासी में धनाढ्य अमेरिकी व्यापारी व स्कूलों में शुरुआती संरक्षक डॉक्टर जॉन फिलिप्स व उनकी पत्नी एलिजाबेथ ने इस विद्यालय की स्थापना की थी। 2.51 वर्ग किलोमीटर लगभग 619 एकड़ में फैला हुआ 127 खूबसूरत भवनों की श्रृंखला वाला यह विशाल विद्यालय परिसर अपने आप में एक शहर जैसा है। वह परिसर एक्सेटर नदी के किनारे पर बसा है, जहाँ से वह स्कुआमस्कॉट नदी में बदल जाती है। एक्सेटर में विज्ञान, गणित, खगोल विज्ञान व भौतिकी के अलावा मार्क ने भाषा, साहित्य, दर्शन, इतिहास, कला, पुरातत्व एवं अन्य संस्कृति विषयों में अव्वल दर्जा प्राप्त किया था। हार्वर्ड के अपने नामांकन आवेदन में मार्क ने बाकायदा उल्लेख किया।